नन्हे मुन्ने बच्चे तेरी मुट्ठी में क्या है? नन्हे मुन्ने बच्चे तेरी मुट्ठी में क्या है? नन्हे मुन्ने बच्चे तेरी मुट्ठी में क्या है? नन्हे मुन्ने बच्चे तेरी।
इस तरह से हम अपने बच्चों के साथ बात करते हैं, वह उनकी आंतरिक आवाज़ बन जाती है। ये किसी ने बिल्कुल सही ही कहा है। और आज हम बात करेंगे माता पिता और शिक्षक अपने बच्चों के साथ कैसी बात ना करें। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दस उदाहरण दूँगी जो हमें बच्चों के साथ बात नहीं करनी चाहिए, जिससे उनके जीवन पर बहुत नेगेटिव प्रभाव पड़ता है। पहली है, इसे छोड़ दें, तुम यह नहीं कर सकते, तुम nalayak हो, मूर्ख हो, तुम नहीं सुधर सकते। इसके बजाय हमें ये कहना चाहिए, आपने अच्छा किया और मुझे आप पर गर्व है। मुझे यकीन है कि आप बेहतर से और बेहतर करते रहेंगे। दूसरी बात, वह आपसे बेहतर कर रहा है, इसके बजाय हमें यह कहना चाहिए, आइए हम उससे कुछ सीखें। तीसरी बात, हमेशा विजेता बने, कभी फेलियर ना हो, फेल ना हो। इसके बजाय हमें यह कहना चाहिए, हमें लगातार और लगातार हर रोज अपने सुधार के प्रयास में लगना चाहिए। एक्सीलेंस के लिए अपने पिछले किए हुए प्रदर्शनों के साथ अपनी तुलना करनी चाहिए, यानी कि खुद से खुद की तुलना करनी चाहिए। यह हमें अपने बच्चे को सिखाना चाहिए। चौथी बात, आपकी क्षमताएँ प्रशंसा के काबिल नहीं हैं। आपके अंदर जो भी क्षमताएँ हैं वह प्रशंसा के काबिल नहीं हैं। इसकी बजाय यह कहें, आप हमेशा मुझे नई नई खोजी गई प्रतिभाओं और क्षमताओं से अवगत कराते हैं। वह मुझे कितना आश्चर्यचकित करता है। पांचवी बात, यदि आप चतुर होना नहीं जानते और हेर फेर करने में सक्षम नहीं हैं तो आप सफल नहीं हो सकते। इसके बजाय उन्हें यह बताएँ कि सफलता प्रयास और बलिदान और संघर्ष और विश्वास और धैर्य की मांग करती है। काम करते रहो और आगे बढ़ते रहो और आगे से आगे तरक्की करो। छठी बात, आपकी ईमानदारी एक दिन आपको गरीब बना देगी। इसके बजाय हमें ईमानदारी की एक मिसाल उनके सामने कायम करनी चाहिए और उन्हें वह शांति और उस अमीरी को दिखाना चाहिए कि जो ईमानदारी से मिलती है। सातवीं बात, उनकी क्षमताएँ उन्हें भौतिक रूप से समृद्ध नहीं बना रही हैं। ऐसा ताना नहीं मारना चाहिए। इसके बजाय अपने बच्चों को सच्ची समृद्धि का मतलब बताकर उन्हें विनम्रता का प्रयास करना सिखाना चाहिए। सभी गुणों की जननी जो है विनम्रता, उससे आपके गुण भी निखरेंगे, यह बताना चाहिए। आठवीं बात, आप बुद्धिमान, स्मार्ट और प्रतिभाशाली हैं। आपको सफल होने के लिए किसी प्रयास की आवश्यकता नहीं है। इसके बजाय अपने बच्चे को उनके पास जो भी कुछ है, योग्यता है, उसके लिए कृतज्ञता का अभ्यास कराना चाहिए, कृतज्ञता का को सिखाना चाहिए कि यह जो भी चीज़ आपको बुद्धिमानी मिली है, smartness मिली है, प्रतिभा मिली है, यह इस इन इन लोगों से, इन इन कारणों से मिली है। और वह अपनी प्रतिभा और smartness को सही दिशा में बढ़ाने के प्रयास के लिए उन्हें बल देना चाहिए। नौवीं बात, यदि तुम ऐसा नहीं करोगे तो मैं तुम्हें दंड दूँगा, पनिश करूँगा। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप, मुझे आप पर गर्व होगा, अन्यथा नहीं। इसके बजाय अपने बच्चों को यह बताना चाहिए कि उनका होना और उनका जीवन कितना अमूल्य है। उसे हम अपने लिए और औरों के लिए काम में आने में लगाना चाहिए और उस अमूल्य जीवन को यूँ ही व्यर्थ नहीं खोना चाहिए। दसवीं बात जो कि मेरे बड़े बेटे ने मुझे सुझाई है, जिसका नाम नमन नटराजन है, मैं उसके लिए बहुत शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने मुझे बताया कि उन्हें कोई समस्या को बार बार दोहराना नहीं चाहिए, कोई समस्या नहीं बतानी चाहिए, इसके बजाय उन्हें उस समस्या का समाधान सुझाना चाहिए। तो ये बिल्कुल ठीक ही कहा है जो जेम्स बाल्डविन, जो चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने कहा है बच्चे कभी भी अपने बड़ों की बात सुनने में बहुत अच्छे नहीं रहे हैं। I repeat, बच्चे कभी भी अपने बड़ों की बात सुनने में बहुत अच्छे नहीं रहे हैं, लेकिन लेकिन वे उनकी नकल करने में कभी असफल नहीं हुए हैं।